नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल Automation Hub Sarthak में आप लोगों का स्वागत है। और selenium 4 का प्लेलिस्ट हिंदी में जारी रखते हुए मैं आज आप लोगों को selenium 4 का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर न्यू विंडो और New Tab कैसे क्रिएट किया जाए। जैसे फॉर एग्जांपल अभी मान के चलो मैं रेडिफ के इस लॉगिन पेज पे हूँ, मैंने रेडिफ के इस लॉगिन पेज में यूज़र नेम और पासवर्ड दिया, साइन इन कर दिया, ठीक है। अभी इनबॉक्स पेज पे गया, मान लो इनबॉक्स पेज के बाद मेरे को दूसरा एक विंडो खोलना है और एक नया विंडो खोलना है और या फिर और एक टैब ओपन करना है, यहाँ पे लेट से फ्लिपकार्ट पे जाना है, तो फिर ये मैं डायरेक्टली उस हिसाब से नहीं कर पाता था selenium 3 में। वो हालांकि get window handles, get window handle करते थे, फिर पेरेंट चाइल्ड में स्विच करते थे, वो सारा जो 3 में था मैंने वीडियोस डाल रखा है, आप चाहे तो देख सकते हैं मेरा selenium 3 वाला वीडियो। तो selenium 4 में बहुत ही सिंपल कर दिया गया है, इसीलिए बहुत ही अच्छा इम्प्रूवमेंट हुआ है। तो चलिए देखते हैं कि क्या-क्या चेंजेस हुए हैं selenium 4 में। तो मैं यहाँ पे एक क्लास बना देता हूँ, Window और New Window Tab का एक selenium 4 का कॉन्सेप्ट क्या है, क्या-क्या फीचर्स डालें। टेस्ट केस यूज़ करेंगे, टेस्ट एनजी, ठीक है। तो मैं यहाँ पे public static web driver driver पहला टेस्ट केस बनाऊंगा, public static void let's say new tab, ये वाला मेथड पे पहले काम करेंगे। मैं सोच रहा हूँ पहले अभी फायरफॉक्स से किया जाए, dot Firefox driver dot setup driver dot manage dot window dot maximize driver equals to new Firefox driver, ठीक है। तो driver dot get, पहले मैं ओपन कराऊंगा मान लो अमेजॉन, फिर मैं उसी विंडो के टैब में स्विच करूंगा। तो स्विच करने के लिए आपको कमांड देना पड़ेगा driver dot switch to dot new window, और न्यू विंडो के मेथड में आपको उसको ओवर, ओवरलोड करना पड़ेगा with parameter window type dot tab कर रहा हूँ, न्यू, New Tab, तो यहाँ पे टैब हो गया, ठीक है। अभी मैं यहाँ पर driver dot navigate dot to मैं यहाँ पे suppose sky scanner dot com करना चाहता हूँ, ठीक है। फिर मैं दोबारा स्विच करूँगा तो दोबारा वही कमांड, और फिर मैं नेविगेट कमांड यूज़ करूँगा, लेकिन अभी कोई यूआरएल दूसरा दूंगा। So let's see make my trip dot com, ठीक है। मुझे और एक टैब खुलवाना है, तीन टैब खुलवाना है सपोज, ठीक है। मैं यहाँ पे कुछ और दे दूंगा, let's say ease my trip dot com. तो ये मेरे टैब्स ओपन हो रहे हैं, ठीक है। अभी मैं यहाँ पे ऐसे इसको छोड़ दूंगा और एक टेस्ट केस बनाऊंगा, पब्लिक वॉइड New Window, ठीक है। मैं सारा सब कुछ वही लिखूंगा, बस इसको मैं करूंगा क्रोम पे, manager dot chrome driver dot setup driver equals to new chrome driver. एक second guys, driver dot window, sorry driver dot manage dot window dot maximize driver dot get. मान लीजिए मैंने यहाँ पे फ्लिपकार्ट डॉट कॉम किया, ठीक है, और मैंने फिर स्विच कर दिया driver dot switch to dot new window window type dot new, ठीक है। फिर मैं driver dot navigate dot to अपना, एक सेकंड मैं रेडिफ को लॉग आउट करके इस वाले पेज पे आ जाता हूँ। सॉरी न्यू नहीं है, सॉरी ये है window driver dot find element. अभी चेक करते हैं कि क्या वो सिर्फ स्विच करता है कि अंदर काम भी करता है।
dot send keys dot com. ठीक है, तो मैं अभी इसको प्रायोरिटी वन दे देता हूँ और इसको प्रायोरिटी टू देता हूँ। तो क्या होना चाहिए कि पहले हमारा ये अमेज़न खुलेगा, उसके बगल में दूसरे टैब में स्काई स्कैनर खुलेगा, उसके बगल में मेक माई ट्रिप खुलेगा, उसके बगल में ईज माई ट्रिप खुलेगा। फिर हम किसी को क्लोज या शट डाउन नहीं कर रहे हैं। फिर बाद में आपको ये और एक क्रोम ब्राउज़र ओपन होगा और उसमें ये सारे चेंजेस होंगे। फ्लिपकार्ट पहले खुलेगा, फिर और एक क्रोम ब्राउज़र ओपन होगा जिसमें ये एक्शन परफॉर्म होगा। फिर बाद में हम इसको ड्राइवर डॉट क्विट कर देते हैं, सारे के सारे खत्म हो जाएंगे। ड्राइवर डॉट क्लोज करूंगा तो यही ब्राउज़र बंद होगा, बाकी सारे ब्राउजर्स ओपन रहेंगे। मैं ड्राइवर डॉट क्विट कर रहा हूँ ताकि सारे ब्राउज़र का इंस्टेंस जो भी ड्राइवर के साथ रिलेटेड है सब खत्म हो जाए। So right click, run as, test N G test. Let's see कि क्या आता है आउटपुट। देखिए पहले फायरफॉक्स खुला, फायरफॉक्स मैक्सिमाइज हुआ, अमेजॉन खुला, उसके बगल में देखिए स्काई स्कैनर डॉट कॉम खुला, फिर उसके बगल में मेक माई ट्रिप खुला, फिर उसके बगल में ईज माई ट्रिप खुला। देखिए बराबर टेस्ट केस वन पास हो गया। ठीक है, अभी सेकंड टेस्ट केस देखिए ओपन हो रहा है, अमेजॉन फ्लिपकार्ट ओपन हुआ, अभी और एक विंडो ओपन होगा, और एक विंडो ओपन हुआ और रेडिफ का ये यूजर नेम पासवर्ड एंट्री करेगा, साइन इन पे क्लिक किया और फिर ड्राइवर डॉट क्विट दिया है तो सब कुछ इसने वो ब्राउज़र वहाँ से बंद करवा दिया। ठीक है, तो देखिए हमारा कोड सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो गया। बहुत ही सिंपल है, बस आपको दो चीज़ें, एक ही कमांड याद रखनी है कि ड्राइवर डॉट स्विच टू और बस ये इस इस मेथड को जब लोड करोगे ये पर्टिकुलर पैरामीटर से, तो बस ध्यान दे देना टैब और विंडो सिलेक्ट करें। मैंने गलती से न्यू लिख दिया था, ठीक है, कभी कभी कंफ्यूजन हो जाता है, तो टैब और विंडो सिलेक्ट करें, फिर आप नेविगेट कर सकते हो। देखिए ड्राइवर डॉट नेविगेट टू मैंने लिखा जानबूझ के, ड्राइवर डॉट गेट नहीं लिखा। नेविगेट करने का मतलब वहां चला जा, ड्राइवर डॉट गेट नेविगेट का मतलब वो ब्राउजर ओपन कर देगा, लेकिन ड्राइवर डॉट गेट करूंगा तो जब तक पूरा पेज लोड नहीं हो जाता वो selenium थोड़ा ड्राइवर डॉट गेट ना पूरा पूरा का पूरा पुल करता है। सो इससे बेहतर है ड्राइवर डॉट नेविगेट करो, क्योंकि हम लोग नेविगेट कर रहे हैं। और हमने ये भी देख लिया कि इस नेविगेशन के दौरान भी हमारे ब्राउज़र के अंदर जो जिस ब्राउज़र में पर्टिकुलरली अभी selenium का कंट्रोल चल रहा है, वहाँ पर आप एक्शंस वगैरह भी परफॉर्म कर सकते हैं, जो भी कोडिंग एक्शन है जो भी आप कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, बहुत ही सिंपल है लेकिन बहुत ही अच्छा इन्होंने दिया है selenium 4 का ये फीचर। हमारा बहुत टाइम सेव हो गया इस टैब में उस टैब में मूव करने पे। तो बस इस वीडियो में इतना ही। मैं चाहता हूँ आप एक छोटा सा काम करो, जैसे कि मान लो ये फॉरगॉट पासवर्ड लिंक है, राइट क्लिक करके open link in new tab हम जब करते थे, तो आप एक काम करो, पहले इस लिंक पे क्लिक करवाओ और उसको दूसरे टैब में ओपन करने की कोशिश करो। ये आपको मेरी तरफ से एक सिंपल सा असाइनमेंट नहीं हुआ तो मैं ज़रूर कमेंट सेक्शन में अगर बहुत लोग बोलेंगे तो मैं इसका कोड एग्जीक्यूट करके दिखाऊंगा। Thank you so much. Please मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, वीडियोस को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। Thank you so much. Sarthak signing off.